Hello friends, अभी हम देखिए कि आपके person, उनकी family members, आपके person की receives और आपके आसपास के लोग आपके बारे में क्या सोच रहे हैं? पहले हम देखेंगे कि लोग आपके बारे में क्या सोचती हैं, ठीक है? देखें लोग आपके बारे में सोचते हैं कि आपने सबको छोड़ दिया है या आपको सबने छोड़ दिया है यहाँ पर मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि आप सबसे अलग होते जा रहे हैं आप अकेले पड़ रहे हैं, अकेले ही रोते रहते हैं, अकेले ही दुखी होते रहते हैं आप किसी को अपने आसू दिखाते भी नहीं हैं, आप बहुत उदास रहते हैं, बहुत ही सैड के एनरजी में रहते हैं, आपके आसपास के लोग यही सोच रहे हैं कि वह यह परसन बहुत दुखी है, इसको बहुत कष्ट मिल रहा है, ऐसा आपके बारे में सोचते हैं. यह आपके person उनको दिखाई देते हैं कि आपके person जो है वो male female कोई भी हो सकती हैं लेकिन आपके person को वो बहुत ही खुश देखते हैं और आप बहुत ज़्यदा दुखी हैं ऐसा भी लोग आपके बारे में देखते हैं यहाँ पर मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहे हैं कि लोग आपके बारे में यह भी सोचते हैं कि भई भगवान ने इसको इतना दुख दिया है ठीक है और यह person जेले जा रहा है जेले जा रहा है ठीक है भगवान भी इसकी नहीं सुन रहे हैं आप शयद बहुत पूजा पार्ट करते होंगे बहुत ज़्यदा spiritual person होंगे बहुत meditation करते होंगे ठीक है बहुत ज़्यदा यहाँ पर आप spiritual दिखाई दे रहे हैं लोगों को तो लोग ऐसा सोच रहे हैं कि यह person इतनी पूजा पार्ट पर उनको एसा भी लगता है कि वैसे कोई ने बहकवान इसकी मदद कर रहा है यह अकेला इनका सामना नहीं कर सकता है और कोई ने बहुत ही क्या ज़्यादा इंसान और भदल गया यह पहले जैसे था वैसा नहीं है यहां पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहे कि वो आपके बारे में यही सोच रहे कि आप काफी बदल गई हैं ठीके और शायद आपको जो सर्व नहीं करते हैं आपने उनको छोड़ दिया हैं यह भी उनको पता है या फिर आपके आपके पार्टनर की फैम्ली मैंबर्स तर्व आपको छोड़ दिया हैं अपनी लाइफ मे मिया وہ जो है आपको रखते नहीं हैं आपको अपनी life में कोई भी काम में आपको इनौल नहीं करते हैं ठीके ऐसा दूटिन आपर दिखाई दे रहे हैं कि लोग आपके बारे में ऐसा सोच रहे हैं अब हम देखते हैं कि आपके person के family members आपके बारे में क्या सोच रहे हैं ठीके देखे, थ्री ओफ कफ्स, आपके परसन की फैमिली मेंबर्स आपके बारे में यही सोचे रहें कि इसके अंदर इतनी पावर कहां से आ गई है जो हमारा सामना करता है या करती है जो अपने लिए स्टैंड लेता है जिसको घर भी चाहिए पैसा भी चाहिए जो बोलने लग गए है इसका समय कैसे बदल गए है यह इनसान जो है शादी के टाइम ऐसा नहीं था लेकिन अभी बहुत स्ट्रॉंग बन गए है आप हो सकता है पहले बहुत मासूम हुआ करते हों बहुत इनोसेंस आप किसी के सामने फाल तो बात नहीं करत क्योंकि यह लोग आपको दबाते होंगे अपके पार्टनर उनके फैमिले मेंबर्स ठीक है आप बोलते नहीं हो या फिर आपको पने पेरेंट्स के बहुत तेंशन होती होगी कि बई जाएगी मेरी फैमिले की बेजती हो जाएगी अगर मैं कुछ बोलूगा या बोलूगी कि आपको कोई सपोर्ट तो दिख नहीं रहा है अब आप क्या करेंगे कि अपने लिए आवाज इठाएंगी भी बोलना ही पड़ेगा कोई साथ में नहीं है तो तब उनको यह लग रहा है कि यह इनसान जो है पूरी तरह से बदल गया है ठीके यह इनसान पहले इतना जादा आपने लिए चाहिए नहीं लेता था अपने लिए इस प्राफटी नहीं भी चाहिए तो यहां पर उनको ऐसा लगते है कि अभ आप जो है पदल रहे हैं और और इसी की गाइड़ेंस भी आपको मिल रही है यह या यूनिवर्स आपको मुदत कर रहा है आप काफी मैटेशन करती होंगे, पूझा पाट करती होंगे, अब आप उनको खुश नजर आते हैं, चाहे आपके अंदर कितना ही दुख है, लेकिन आप उनको दिखाते नहीं है, कि मैं दुखी हूँ, आप उनके सामने से जब निकलते होंगे, तो बड़ा खुश होकर दिखाती होंगे, उनको इसा लगता है कि बहिए इन्सान इतने दुख जील करके भी खुश कैसे रह सकता है। बूर्ड इतना स्ट्रोंग कैसे हो सकता ये परसन इसका कोई साथ नहीं देता है। ये बिल्कुल जो है अंदर से टूटा हुआ है। फिर भी ये इतना खुश कैसे होकर दिखाता है। अब आप Queen of Swords के energy में आगे हैं या तो अपने लिए stand ले रहे हैं तो आप कहते होंगे कि मुझे अगर आप कुछ नहीं देती हैं तो आप मुझे तलाग दे दीजिए आप मेरे साथ में justice नहीं कर रहे हैं ठीक है मुझे justice चाहिए आप अपने लिए stand लेने लगे हैं आप अभ आप और उनकी जातियों को बरदास्त नहीं करना चाहती हैं आप इस relationship से जो है moan करने के सोच रहे हैं ऐसा भी मुझे दिखाई दे रहे हैं क्योंकि यह third party ने आपका जीना हराम कर दिया है उनके family members ने आपका जीना हराम कर दिया है मुझे यहां पर यह दिखाई दी रहे है आपके person कान के कच्चे हैं जो उनकी बातों को सुन करके आपको torture करते हैं बहुत जादा परिशान करते हैं अब आपने ही decide कर लिया है कि आभी मुझे इनको let go करना पड़ेगा और मुझे आगे बढ़ना पड़ेगा शायद यह decision अभी आपने दो दिन में लिया है या लेनी उनको जो है छोड़ दिया है और वो घबराएवे हैं ठीके तो मैंने सभी की बताई है यहाँ पर आपके आसपास के लोगों की उनके family members की आपकी person की तो आपकी person बहुत डर गई है कि मैंने दूसरी लोगों की बात को सुना है अपने family के अपने friends की बातों पर जदा ध्यान या फिर जो है अगर long distance में है तो उनके कोई call a text message आपकी तरफ आ सकता है यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दी रहे है गाइस की उनको कहीं कोई clarity मिली है कि आप जो है उनको इसलिए अपनी life से निकाल रहे हैं कि उन्होंने आपको कभी कुछ दिया ही नहीं आपको ना importance दी न आपकी help नहीं की इस वज़े से जो है वो आपके बारे में सोच रहे हैं कि मैंने अपने partner के साथ में justice नहीं किया यहाँ पर शायद वो आपको commitment देने की सोच रहे हैं ऐसा भी मुझे दिखाई दे रहे है कि वो आपको commitment देने की भी सोच रहे हैं यहाँ पर वो यह सोच रहे कि आपने उनको जो है छोड़ दिया है आपके परसन इसी वज़े से दुखी हो रहे है ठीक है तो गाइस आपके परसन तो बहुत दुखी है आपके परसन बहुत सैड की इनरजी में है बहुत टेंशन में है कि आपने उनको छोड़ दिया है यहाँ पर क्योंकि आप अपनी ल बाँ बाँ